Hi welcome to my channel. इस video में समझेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Pythagorean Triplets और साथ ही साथ हम लास्ट तक समझेंगे ये भी कि कैसे हम फाइंड करेंगे Pythagorean triplets out of natural numbers. Okay, सबसे पहले समझते हैं कि Pythagorean Triplets होते क्या हैं। तो व्हाट इज अ ट्रिपलेट, पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। What is a triplet? Triplet जो होता है वह एक ग्रुप ऑफ थ्री नंबर्स होता है, मतलब तीन नंबर्स का ग्रुप को बोलते हैं ट्रिपलेट। जैसे कि हम यहाँ बना लेते हैं ए बी एंड सी, ये जो ग्रुप है तीन नंबर्स का, इसको बोलेंगे और ट्रिपलेट, ठीक है। और इसी ट्रिपलेट को हम बोलेंगे पाइथागोरियन, वो तब बोलेंगे जब इसमें एक प्रॉपर्टी इंट्रोड्यूस हो जाएगी, मतलब ए बी सी इन तीन नंबर्स में एक प्रॉपर्टी लग जाएगी, तब वो बोलेंगे कि ये पाइथागोरियन है। कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी? इसमें जो पाइथागोरस थ्योरम की जो प्रॉपर्टी होती है ना, वही लगेगी। मतलब कि इन तीनों नंबर्स में से किसी भी दो का, यदि ऐसा हो जाए कि किसी भी दो का स्क्वायर करके सम करने पर तीसरे के स्क्वायर के बराबर आ जाए, तो हम कहेंगे कि ये तीनों नंबर्स क्या हैं, Pythagorean Triplets हैं। मतलब कहने का मैं क्या कह रहा हूं कि किसी भी दो को ले लीजिए, जैसे कि हम शुरू के दो ले लेते हैं, जैसे कि ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर कर लेते हैं, मतलब कि फर्स्ट टू नंबर्स का स्क्वायर करके ऐड कर लिए और ये इक्वल टू हो गया सी स्क्वायर के, मतलब थर्ड के स्क्वायर के बराबर हो गया। तभी हम बोलेंगे कि एबीसी क्या है, एक Pythagorean ट्रिपलेट है, नहीं तो नहीं कर सकते। यदि ये कंडीशन फॉलो होती है तो हम कहेंगे, जरूरी नहीं कि फर्स्ट टू ही, मतलब इनको हम किसी तरीके से अरेंज कर सकते हैं। हम इनको यदि मान लीजिए ऐसा कंडीशन है और इनको हम लिख सकते हैं, देखिए ये बराबर है बिल्कुल, ये Pythagorean ट्रिपलेट जो है ये बराबर है इसके भी, ए सी बी, ठीक है, और ये बराबर है, मतलब कि इसके नंबर्स को आगे पीछे अरेंज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये तभी भी कहा जाएगा Pythagorean ट्रिपलेट, ठीक है। यदि मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि ये बी पहले लिख दूं और उसके बाद सी, उसके बाद से ए, तो डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट तरीके से यूज किया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो मैं बताऊंगा वो ये पहला वाला कंडीशन, मतलब कि पहले वाले दो नंबर्स को यदि स्क्वायर स्क्वायर करके ऐड कर दें तो जो third number का स्क्वायर आएगा तब हम बोलेंगे कि ये Pythagorean ट्रिपलेट है। मैं ऐसा कंडीशन ले रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो ये सब भी करेक्ट होता है, ये भी एकदम इक्वल है सब कुछ। तो समझिएगा ध्यान से, सब में कॉन्सेप्ट वही है, कोई डिफरेंस नहीं होगा, आप समझ लेंगे सब कुछ। अब यहाँ पर ऐसा तो कंडीशन हम मान लिए, लेकिन ऐसे कंडीशन याद रखने से हम वो Pythagorean ट्रिपलेट जो है फाइंड करना मुश्किल होगा, मतलब उन्हें फाइंड नहीं कर सकते जल्दी। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जो ए बी सी है, ये तीन वेरिएबल्स एक्चुअली हैं, इन तीन वेरिएबल्स को हम क्या एक वेरिएबल के फॉर्म में लिख सकते हैं क्या, किसी एक नंबर के फॉर्म में?
तो बहुत रिसर्च हुआ है इस पर ठीक है? बहुत रिसर्च हुआ, मैथमेटिशियंस बहुत सारे रिसर्च किए हुए हैं और पहले से पता कर लिए हैं कि ए बी सी की जगह पर क्या रखेंगे, कौन सा एक वेरिएबल के फॉर्म में रखेंगे। मतलब उन्होंने ये पता कर लिया कि एक जगह पे यदि हम लेते हैं, ए बराबर ले लेते हैं टू एम, ठीक है, टू एम, एम क्या है, एम एक नंबर है, एम एक इंटीजर है, ठीक है, एम इंटीजर नहीं, हाँ इंटीजर ले सकते हैं, या फिर एम को नेचुरल नंबर ले लीजिए, कोई भी एम जो है एक नेचुरल नंबर है, और टू टाइम्स एम ले लिए, मतलब एक इवन नंबर, और बी को हम ले लिए, यदि यदि बी को हम ले लें एम स्क्वायर माइनस वन, तो इन दोनों का ये करने पर, मतलब लेफ्ट हैंड साइड का स्क्वायर करने पर, इन दोनों का स्क्वायर करने पर ये थर्ड वाले का स्क्वायर आएगा, और थर्ड वाला क्या आएगा, जो सी को यदि हम मान लें ये एम स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, तो ये तीनों ए बी और सी, ये तीनों नंबर्स क्या हुए हैं, यहाँ पर एक ही वेरिएबल के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लिए गए हैं, मतलब कि एम वेरिएबल एक ही तो है, ए बी सी जो है तीन वेरिएबल्स हो गए थे यहाँ पर, अब इन तीनों को हमने क्या किया, एम नंबर, एम क्या है, एक नंबर है, इसके फॉर्म में हमने रिप्रेजेंट कर लिया। तो ये थोड़ा सा और सिंपल हो जाता है और अंडरस्टैंडिंग और हमारी बढ़ जाती है। जैसे हम क्या समझेंगे अभी यहाँ पर, देखिए यहाँ पर यदि हम क्या करें कि यहाँ पर इसको सेटिस्फाई करवाएं कि क्या ये कंडीशन को फॉलो करता है, तो बिल्कुल करेगा। जैसे हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं कैसे करेगा। जैसे कि हम पहले निकाल लेते हैं A square plus B square, और ये सी स्क्वायर के बराबर आना चाहिए, राइट। तो हम निकालें यहाँ पर ए की वैल्यू रखते हैं यहाँ टू एम, तो टू एम का यदि स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, two M square plus B square करना मतलब कि एम स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर करना है, एम स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर करना है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर एम स्क्वायर, ठीक है, प्लस यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा M to the power four plus one minus two M square, ठीक है। और यहाँ पर सॉल्व करेंगे, देखिए M to the power four को पहले लिख लीजिए क्योंकि ऐसा और कोई नंबर नहीं है, और फोर एम स्क्वायर और माइनस टू एम स्क्वायर को सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए दोनों एम स्क्वायर एम स्क्वायर है, सॉल्व कर सकते हैं इसको, तो four M square minus two M square क्या हो जाएगा, plus M plus two M square, right, plus two M square और प्लस वन बचा हुआ है। अब देखिए ये भी फॉर्मूला बन गया एक, क्या बना फॉर्मूला, एम स्क्वायर का स्क्वायर कर सकते हैं यहाँ पर प्लस, और ये टू ए बी है आपका two M square plus one का स्क्वायर, मतलब देखिए A square plus B square plus two A B, यहाँ टू ए बी है, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग ए स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, और ये क्या है, एम स्क्वायर प्लस वन क्या है, यहाँ पर देखिए क्या माने हैं, सी है, मतलब इसको लिख सकते हैं हम लोग सी स्क्वायर, मतलब कि A square plus B square equal to C square. तो हमने यहाँ पर जो माना है, जो हमने एक वेरिएबल के फॉर्म में चेंज कर लिया है, उसके अनुसार जो हमारा Pythagorean Triplet बनेगा वो ये होगा। पाइथागोरियन जो ट्रिपलेट होगा, Pythagorean Triplet ट्रिपलेट वो ये होगा कि पहला जो नंबर हमने माना है ए, उसको हम टू एम ले लेते हैं, टू एम हो गया, और बी जो है वो हो जाएगा एम स्क्वायर माइनस वन, और third number जो है वो एम स्क्वायर प्लस वन है। तो ये हमने रिप्रेजेंट कर लिया Pythagorean Triplet को इस फॉर्म में। अब इस इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करने से होगा क्या? इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करने से होगा होगा ये कि आप किसी भी मतलब बहुत सारे जितना चाहें उतने आप Pythagorean Triplets फाइंड कर सकते हैं। अब आप देखिए कैसे। अब इस Pythagorean Triplet में आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मिलेगा टू एम। टू एम जो है हमेशा एक इवन नंबर होगा, क्योंकि एम कुछ भी लेंगे तो टू से मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा, इवन नंबर आएगा। मतलब कि इस ट्रिपलेट्स में, Pythagorean Triplets में एक नंबर हमेशा इवन होता है। यहाँ पर मतलब एक डिस्टिंक्शन जो है आप बना सकते हैं। तो ठीक है, हम देखते हैं यहाँ पर कि कौन से नंबर हम फाइंड कर सकते हैं। देखिए टू एम इक्वल टू हम कुछ भी ले लेंगे, टू एम इक्वल टू कोई भी एक ले लीजिए नंबर, कोई इवन नंबर, क्योंकि हमेशा इवन ही होगा। तो हम टू एम इक्वल टू ले लेते हैं फोर, ठीक है। तो एम बराबर क्या मिलेगा बताइए, पहले एम निकाल लीजिए यहाँ से, तो एम बराबर मिलेगा टू से डिवाइड कर लीजिए, टू मिलेगा, राइट। तो इसका मतलब हम अब एम की वैल्यू मिल गया तो एम स्क्वायर माइनस वन निकाल सकते हैं। तो यहाँ से अब निकाल लेते हैं एम स्क्वायर माइनस वन, तो एम स्क्वायर माइनस वन मतलब क्या हो जाएगा, टू स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि फोर माइनस वन, मतलब मिल जाएगा थ्री। अब निकाल लेंगे एम स्क्वायर प्लस वन, मतलब कि टू स्क्वायर प्लस वन, क्या मिल जाएगा यहाँ पे फोर प्लस वन, मतलब फाइव मिल जाएगा, राइट। मतलब कि हमारा Pythagorean Triplet क्या बन जाएगा, हमारा यहाँ से ये मानने की वजह से हमारा बन जाएगा Pythagorean Triplet बन जाएगा हमारा। देखिए यहाँ पे टू एम क्या माने थे, फोर माने थे, यहाँ बन जाएगा four. M square minus one क्या निकला था, यहाँ पर थ्री निकला है, थ्री ले लेंगे, और एम स्क्वायर प्लस वन क्या निकला है, फाइव। तो फोर थ्री फाइव ये क्या है, Pythagorean Triplet है। और जैसा कि मैंने ऊपर बताया कि ये तीनों बराबर हैं, इसका मतलब कि इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, इसको हम उलट पलट करके लिख सकते हैं, थ्री पहले फोर बाद में फाइव यहाँ पे। तो ये भी क्या है, ये एकदम इक्वल है, सेम है। बस हमें ये सोचना है ना कि कौन से दो नंबर का स्क्वायर करके ऐड करेंगे तो थर्ड वाली नंबर आएगी, बस हमें ये पता होना चाहिए। ये तीनों में से कोई किसी दो का स्क्वायर करके सम करने पर आना चाहिए। तो देखिए ये नंबर हमने फाइंड कर लिया। तो अब जो है यहाँ पर हम बताएंगे आपको कि इसका यूज करके हम बहुत सारे निकाल सकते हैं। देखिए कैसे कैसे निकालेंगे। अभी थोड़ा सा हम क्या करते हैं, इसको इरेज कर लेते हैं कुछ इधर से, ताकि हमारे स्पेस मिल जाए थोड़ा सा। ओके, तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हम यदि टू एम इक्वल टू कुछ भी कोई भी एक इवन नंबर मान लेते हैं दूसरा, जैसे मान लीजिए सिक्स ले लेते हैं, तो एम बराबर क्या मिलेगा, एम बराबर मिलेगा थ्री। अब थ्री मिल गया तो हम एम स्क्वायर माइनस वन तो निकाल सकते हैं ना। क्या करना होगा, थ्री का स्क्वायर करके माइनस वन करना है, मतलब थ्री थ्री नाइन में से माइनस वन करना है, मतलब कि एट हो गया, ठीक है। अब एम स्क्वायर प्लस वन निकाल सकते हैं, मतलब कि थ्री का स्क्वायर करिए और प्लस वन कर दीजिए, मतलब कि नाइन प्लस वन करना है, मतलब कि टेन हो गया। मतलब कि एक बात ध्यान देखिए दीजिएगा, हमारे यहाँ के ट्रिपलेट क्या बन गया बताइए, हमारा ट्रिपलेट बन गया सिक्स टू एम माना था हमने सिक्स और m square minus one eight है तो सिक्स का एट, फिर एम स्क्वायर प्लस वन क्या है, टेन है, तो सिक्स एट एंड टेन ये बन गया। तो यहाँ पर एक बात ध्यान देने की बात यह है कि ये जो एट और टेन होंगे इनमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा, केवल दो का डिफरेंस होगा हमेशा। माने दो ऐसे, दो नंबर्स में से दो नंबर में जो है हमेशा दो का डिफरेंस होगा। ये नंबर कुछ भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन इन दोनों में जो है दो का डिफरेंस जरूर होगा, केवल दो का डिफरेंस। तो ये भी एक तरीका है, तुरंत देख करके आप पता कर लेंगे ना कि ये Pythagorean Triplet होगा या नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि अब यहाँ पर तो खैर दो का डिफरेंस था, यहाँ भी आपको लग रहा होगा कि सिक्स सिक्स एट तो आ रहा है, दो का डिफरेंस है, लेकिन यहाँ नहीं है। देखिए यहाँ पर यदि लेते हैं आप तो ये फोर और थ्री हो गया, यहाँ पे घट गया ना, लेकिन यहाँ पर देखिए डिफरेंस क्या है, थ्री और फाइव में, थ्री और फाइव में डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ पे दो का डिफरेंस है। इसको अभी मत लीजिए क्योंकि हम इस फॉर्म को नहीं पढ़ रहे हैं। मैंने यहाँ पे पहले बोल दिया था कि मैं इसी फॉर्म से बताऊंगा आपको। पहले पहले टू एम वाला रहेगा, फिर इसको से एम स्क्वायर माइनस वन वाला रहेगा, उसके बाद एम स्क्वायर प्लस वन वाला, ठीक है। तो हमने समझ लिया यहाँ पर कि जब भी एक ट्रिपलेट नंबर रहेगा तो पहला वाला इवन रहेगा हमेशा, ठीक है। देखिए यहाँ पर इवन है पहला वाला, यहाँ पे हमेशा इवन रहेगा, और जो और जो दो होंगे, ठीक है, उसके आगे वाले जो दो होंगे बी और सी, उनमें हमेशा दो का डिफरेंस होगा, ठीक है, दो का डिफरेंस। जैसे हम और भी निकालते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर अब जो है तीसरा निकालते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम मान लेते हैं कि टू एम बराबर टू एम बराबर हम मान लेते हैं एट, अब हमने सिक्स माना था ना, अब एट मान लेते हैं। तो एम बराबर क्या मिल जाएगा, एम बराबर मिल जाएगा फोर। इसका मतलब कि अब हम निकाल सकते हैं एम स्क्वायर माइनस वन, मतलब कि एम स्क्वायर माइनस वन मतलब क्या मिलेगा, फोर स्क्वायर माइनस वन, मतलब सिक्सटीन माइनस वन, मतलब कि फिफ्टीन आ जाएगा यहाँ पे। अब निकालेंगे एम स्क्वायर प्लस वन, तो क्या आएगा, फोर स्क्वायर प्लस वन, मतलब कि ये हो जाएगा सेवनटीन। देख रहे हैं जितना ये फिफ्टीन आ रहा है तो दो, दो बढ़ के बस सेवनटीन आ रहा है, केवल दो का डिफरेंस है इसमें। मतलब कि हमारा जो ट्रिपलेट बना यहाँ पर वो बन गया टू एम, टू एम क्या है, एट है, यहाँ पर टू एम लिए थे, और एम स्क्वायर माइनस वन कितना है, फिफ्टीन है आपका, और two M M square plus one क्या है, सेवनटीन है। तो ये भी एक क्या है, ट्रिपलेट है। और यहाँ पर भी देख रहे हैं आप, पहला नंबर क्या है, पहला नंबर इवन है, और जो दो नंबर्स हैं उनमें केवल दो का डिफरेंस है, फिफ्टीन और सेवनटीन। तो मतलब कि किसी भी नंबर को आपको पता करना है कि वह Pythagorean Triplet है कि नहीं, केवल देखिए कि दो नंबर्स में दो का डिफरेंस होना चाहिए और एक नंबर इवन होना चाहिए ऑलरेडी, हमेशा हमेशा वो इवन होगा। तो जैसे कि हम और भी ले सकते हैं, जैसे एम बराबर अब ले लेते हैं टू एम बराबर, हमेशा टू एम बराबर मानना पड़ेगा, तो टू एम बराबर हम कुछ भी ले सकते हैं, जैसे बड़ा से बड़ा निकाल लेते हैं हम, मान लीजिए टू एम बराबर हम लेते हैं एटी एट, लेट सपोज, तो ये थोड़ा सा बहुत बड़ा हो जाएगा, तो एटी एट थोड़ा सा मत लीजिए क्योंकि स्क्वायर करने में थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। <laughs> ओके, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं फोर्टी ले लेते हैं, ठीक है, हम टू एम बराबर फोर्टी ले लेते हैं, तो एम बराबर क्या आएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है, हम यहाँ पर निकाल रहे हैं, तो एम बराबर आएगा ट्वेंटी। अब निकाल लेते हैं यहाँ पर एम स्क्वायर माइनस वन, क्या मिलेगा, यहाँ पर टू ट्वेंटी का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा, फोर हंड्रेड मिलेगा, फोर हंड्रेड माइनस माइनस वन करेंगे तो मिलेगा आपको थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन, ठीक है। उसके बाद एम स्क्वायर प्लस वन कर लीजिए, और एम स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो मिलेगा हमें फोर हंड्रेड प्लस वन मतलब कि फोर हंड्रेड वन आ जाएगा फाइनली। मतलब कि हमारा जो ट्रिपलेट मिलेगा यहाँ पर वो मिल जाएगा ये, ऊपर लिख लेते हैं यहाँ पे, पहला मिलेगा फोर्टी क्योंकि टू एम बराबर है ना, एम स्क्वायर माइनस वन लिखेंगे दूसरी बार three ninety nine, three hundred ninety nine और एक मिलेगा फोर हंड्रेड वन। आप देख रहे होंगे कि इस, इन दोनों में कितना डिफरेंस है, दो का डिफरेंस है, और ये जो है इवन नंबर है हमेशा। तो Pythagorean Triplets यही है। आप जो है केवल इस टू एम का यूज करके और एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन का यूज करके आप जितना चाहें उतना Pythagorean Triplets निकाल सकते हैं बड़े आसानी से। और आप सोच रहे होंगे कि इनका यूज क्या है, इनका यूज कुछ नहीं है, बस ये ट्रायंगल में यूज होते हैं। जैसे कोई ट्रायंगल है, कोई ट्रायंगल यदि है तो उसमें होगा क्या कि जो बेस होते हैं, बेस, हाइट एंड हाइपोटेनस, इसी में रिलेशन होता है। पाइथागोरस ने ही बताया था कि किसी राइट एंगल ट्रायंगल में, मतलब ऐसा ट्रायंगल जिसमें 90 डिग्री हो, उसमें यदि बेस का स्क्वायर करते हैं और हाइट का स्क्वायर करते हैं और दोनों को ऐड कर देते हैं तो वो इक्वल होता है हाइपोटेनस के स्क्वायर के। ठीक है, ये बताया था। तो इसी कंसेप्ट का यहाँ पर मतलब जिक्र है और Pythagorean Triplets बस यही होते हैं। और ऐसे आप बहुत सारे नंबर्स फाइंड कर सकते हैं। लेकिन एक बात और क्रिटिकल बात यहाँ बताना चाहूंगा, यदि आपके पास समय है तो ये भी देख लीजिए, क्या Pythagorean Triplets निगेटिव भी हो सकते हैं? ऐसा भी पूछ सकता है क्वेश्चन में, कहीं पर किसी एंट्रेंस में पूछ सकता है आप लोगों के। ठीक है, थोड़ा सा उसके बारे में समझ लेते हैं। तो हम यदि, हमने यहाँ पर माना था टू एम और एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन, यही माना था हमने ट्रिपलेट्स। तो हम यदि टू एम को ले लें कोई negative number, negative even number, ठीक है, जैसे माइनस, माइनस टू ले लीजिए, तो माइनस टू लेंगे तो क्या ये निगेटिव में आएगा? Let us suppose, let us think about it. तो क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर मिलेगा एम बराबर माइनस वन, ठीक है। तो हमें निकाल निकालना होता है, एम स्क्वायर माइनस वन करना होता है और एम स्क्वायर प्लस वन करना होता है। तो देखते हैं एम स्क्वायर माइनस वन क्या आता है। तो एम स्क्वायर करने पे क्या मिलेगा, माइनस वन का स्क्वायर करने पे क्या मिलेगा, वन ही मिलेगा ना, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, minus one into minus one मतलब कि प्लस वन। तो वन माइनस वन यहाँ करना है, कट जाएगा, यहाँ पर मिलेगा आपको जीरो। ठीक है, पहला मिल गया एम स्क्वायर माइनस वन, ये दूसरा मिल गया जीरो, और यहाँ पर करेंगे क्या मिलेगा, देखिए यहाँ मिलेगा वन प्लस वन मतलब कि टू मिल जाएगा। इसका मतलब कि हमारा Pythagorean Triplet बन गया माइनस टू और जीरो फिर टू। आप सोच रहे होंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है क्या, मतलब Pythagorean Triplets निगेटिव हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जब आप वो लगाएंगे, देखिए मैंने क्या बताया था, इसमें जो बेसिक जो प्रॉपर्टी थी, जो शुरू से में इसका डेफिनेशन था Pythagorean Triplets का, वो ये था कि जब हम शुरू के दो नंबर्स को स्क्वायर करके ऐड करते हैं तो तीसरे नंबर का स्क्वायर आता है। तो यहाँ भी करेंगे तो आएगा, क्योंकि हम ये माइनस टू का स्क्वायर करें और जीरो का स्क्वायर करें तो ये बिल्कुल ही इस, इस टू के स्क्वायर के बराबर तो आएगा ही आएगा, क्योंकि ये माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है, तो फोर इज इक्वल टू यहाँ पे फोर आएगा, आएगा ही बिल्कुल। ठीक है, तो ऐसे ही आप और भी निगेटिव नंबर का निकाल सकते हैं, जैसे एम इक्वल टू ले सकते हैं minus four, M equal to ले सकते हैं माइनस वन, और इस पर भी निकाल सकते हैं Pythagorean Triplets. तो जब क्वेश्चन पूछ दे कहीं पर कि क्या Pythagorean Triplets निगेटिव भी होते हैं, तो यस हो सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। आपको होप कि समझ में आ गया होगा, तो एक लाइक बटन जरूर दबाइएगा इस क्वेश्चन पर, इस वीडियो पर, ओके। एंड, uh, शेयर करिए जितना ज़्यादा हो सके। और मैं तो कभी सब्सक्राइब नहीं बोलता भी नहीं हूँ, लेकिन आप यदि सब्सक्राइब कर लेंगे मेरे साथ तो हमसे जुड़े रहेंगे मेरे से, और हमेशा मैं क्लास ट्वेल्थ तक आपके साथ रहने वाला हूँ और सारे कॉन्सेप्ट जो भी होता है मैथमेटिक्स का सब कुछ शेयर करने वाला हूँ। Thank you so much. अभी के लिए।